तो हेलो गाइज वेल्कम बैक तो माँ चैनल मेरा नाम है श्मी सिंग और आप देखे रहा है मेरे यूटूब चैनल आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपने आइपोन की बैटरी हेल्थ कैसे 100% तरक मेंटेंट कर सकते हैं तो मैं इस वीडियो स्किप्ट मत करना और वग्याइड तक देखना So लैंस टिप्स बताने से पहले मैं आपको यह बता चाएंग क्या होता है बेट्र थ्सका है आपकी बेट्री अमाल कर सकती हो जो कि'll क्यاتक होई क्याbros आपकी बेट्री केमिकल से बनी होती ऑली पहले पहले जब नया संब अपने कि उसकी क्यापशिटी होगी 100% कि आप फोन शाया होता कि कने हो जासरेह कर जाले और इससे आपकी बैटरी ड्रेन होगी चल्दी तो गाइस आप बात कर लेते हैं टिप्स की तो गाइस में तरफ से पहला पॉइंट है ओवरीटिंग को ओवरीटिंग आप जादे ज्यादा है वाइट करो जैसे आप कभी भी आप गेमी करते हो आप गेम हो या आप वीडियो बाइस बन फोन आप तो आप पहले से अगरिट फोन आपका गरम होगा ऊपर से चार्जिचिंग में आपका बैटरी आपकी गरम होगी चार्जिच से भी इससे आपका फोन खराब गय करती तो पहला पॉइंट है कि आप वरीटि को आप रोएट करो उसमें जूसरा पॉइंट है के बस का लोग मार्केट जाता है कोज भी संस्तिसी केबल ले आते हैhos 170-200 ले आता हैंith महली के बने आता है तो उनको जानगाएं ही कौसी केबल अच्छी होती है कौसी केबल खराब होती है तो मैं आपको सरेश करना कि आप MFI Certified Cable लीजे, जो कि Apple खुद सरेश करता है companies को, उनकी cables को certification देता है, जो कि बहुत अच्छी होती है, बहुत अच्छी cable होती है, तो जो Apple खुद सरेश कर रहा है, खुद अच्छी certification दे रहा है, तो इसका मंदब cable Apple के use के लिए है, Apple products के use के लि अगर आप बहुत fast user हो, बहुत fast user हो, अगर आपको बहुत जल्दीली कोई भी काप चाहिए, तो आप 20W का fast charger यूज कर सकते हो, जो कि Apple का है, लेकि मैं आपको search नहीं करूंगा, अगर आपको use करना है, तो आपको 50% के उपर use करो, इसे आपकी battery है maintain रहेगी, तो कि अगर 20W का fast charger यूज करोगी, तो आपका पहले सी phone गरम होगा, उपर से 20W का fast charger यूज करता है, वो बहुत हीप प्रोवाइड करता है, बहुत जल्दीली अगर phone आपका charge करेगा, इसका मता हीप प्रोवाइड करेगा, तो इससे अच्छा है कि आप 5W का charger इस्तमाल कर सकते हो, जो कि आप पल देता है, बॉक्स में, तो आप अगर आप slow user हो, आप office से आए, घर पे आया, आप से ठंडे हुए और आपको राज में phone यूज करना है, तो आप 5W के charger से आप चार्ज कर लो, राज में यूज करो, कोई दिक्षा निया आपका जिज़े दे phone चार्ज होगा, और आपके 20W का, अगर 20W के यूज करना है, तो 50% के अबब यूज करो, तो इतना महेंगा भी आता है, 15W का fast charger रहता है, और प्तलस 3500 का आता है, 6500 पे आता है, मैं पसमें, तो मैं खुद यूज नहीं करता है, तो मैं आपको सेर्ज नहीं करूँगा, तो आप उसको यूज मत क पॉइंट का, मैं आपको सेर्ज करूंगा कि आप overnight charging avoid करो, आप कहीं से भी आते हो, दुगान से आते हो, या आते हो, आप आते हो एफिस नहीं कर आते हो, तो आप आओ आराम से चार्ज को लगाओ और रात को सोते समय, आप charging के लगाओ तो आप सो जाओगे, उसके बाद क्य क 현ut कि आपका 80 पर संट रहता है और जो बादी के 20 पर संट हो आपका एक घंटे उतने से पहले सई पर सब घंट सब्सक्राइब यह सब्सक्राम नहीं करता है कर्योजिक्ष वे तो 85 पर सुब्सक्क How to slake बैटरी चार्जिंग आप एक हद बनावे कि आपको 20% 30% के रिचे फोन यूज नहीं करता हूं और मैं आपको सही करना कि आप एक हद बना लोगी इसके रिचे आपको फोन यूज ही नहीं करना बैटरी चार्ट पर लोगो तो इसे अचार्ट बना दो कि 20% 30% की निचे आपको फोन यूज मत करो तो गया है जो कि बैगरॉंड में उनके उत्त ददस चलते रहते हैं और उनको यूज होता है सिर्फ सिंगल एप का उस एप से यूज करना लिगे जो बैगरॉंड पर रहां लिग्श पर भी आपके बैटरी आपको निचे खराब करेगा तो उसको आप अपने बैगरॉंड से हटा दो तो उसको यूज करो बहुतार राग में सोते हैं अब सुबर यूज करेंगे पंततर साथ उंगे बैगराओं में चलते रहें तो वह आप बन करते हो आप आप आदते शुदारो और उस चीज को ध्यान दो ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना कमेंट करना शेयर करना सब्सक्राइब करना आगे मैं और ऐसे वीडियो लाता रहूंगा यह था मेरा पार्ट वान जो की बैट्री हरसल रेलिटर था मैं पार्ट वी लाने वाला हूं बहुत जल्दी तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू